नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे एलपी नई भर्ती 2024 के रिगार्डिंग। जैसा कि आप लोग के मालूम होगा कि एलपी के छप्पन सौ छियानवे पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन 20 जनवरी से स्टार्ट है। इसका अंतिम तिथि 19 फरवरी है। दोस्तों आज 13 फरवरी है। 13 फरवरी तक कौन से जोन में कितने फॉर्म भरे गए हैं आप लोग को बताने वाले हैं। दोस्तों इसमें जो आप लोग यहाँ पे डेटा बता रहे हैं, जो अभ्यर्थियों द्वारा एप्लीकेशन किए गए हैं, एप्लीकेशन के जो लास्ट सेवन डिजिट होता है उसके बेसिस पे बता रहे हैं। और दोस्तों इसका जो सोर्स है telegram channel और व्हाट्सअप और YouTube channel में कमेंट के आधार पर ये आप लोगों को चार्ट प्रिपेयर किया गया है। तो दोस्तों हंड्रेड परसेंट आप रियल न माने, अपने स्वविवेक का प्रयोग करके ही फॉर्म भरें, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो आप लोग का एग्जाम है यहीं से स्टार्ट हो गया। जहाँ दोस्तों आप लोग को समझिए कि एग्जाम यहीं से स्टार्ट हो गया है। अगर आप अच्छे जोन का चुनाव नहीं करते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे दिक्कत की सामना करना पड़ सकता है। जैसा कि आप लोग को मालूम होगा कि कई ऐसे जोन होते हैं जहाँ पे कट ऑफ मार्क्स काफ़ी ही हाई चले जाते हैं और कुछ ऐसे जोन होते हैं जहाँ पे नॉर्मल कट ऑफ मार्क्स रहता है। तो दोस्तों आप लोग का यहाँ पे जो जोन चूज करना है काफ़ी ही चैलेंज है। तो दोस्तों आप लोग समझ बूझ करके अपने हिसाब से ही जोन का चुनाव करेंगे। हालांकि दोस्तों मैं आपको ओवरव्यू दे दे रहा हूं, आपको अनुमान लग जाएगा कि हमें कौन से जोन में फॉर्म को अप्लाई करना चाहिए। तो दोस्तों मेरे पास जितने जोन के यहाँ पे डाटा आया है इस वीडियो में आप लोग को डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों ये जो डेटा है यहाँ पे 12 फरवरी के देर रात तक और कुछ डेटा आज का भी है। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे Rrb बिलासपुर के बारे में। दोस्तों यहाँ पे टोटल जो सीट है 1316 है और दोस्तों यहाँ पे कल यानी 12 फरवरी को देर रात तक यहाँ पे चार लाख बाईस हज़ार प्लस यहाँ पे फॉर्म आ चुके हैं। सिकंदराबाद की अगर बात करें तो सिकंदराबाद यहाँ पे सात सौ अंठावन सीट है और यहाँ पे तीन लाख ग्यारह हज़ार प्लस यहाँ पे फॉर्म अप्लाई हो चुके हैं। तो दोस्तों यहाँ भी कंपटीशन लेवल काफ़ी ही हाई देखने को मिल रहा है। और दोस्तों ये जो तीन जोने हैं यहाँ पे रेड जोन में चल रहे हैं। वही दोस्तों मुंबई की अगर बात करें तो मुंबई में यहाँ पे पाँच सौ सैंतालीस पोस्ट हैं और यहाँ पे दो लाख चौवन हज़ार के आसपास पे फॉर्म अप्लाई हो चुके हैं। तो दोस्तों एक यहाँ पे मुंबई में अभी एवरेज चल रहा है, ज़्यादा यहाँ पे फॉर्म नहीं देखने को मिल रहा है। वही दोस्तों अहमदाबाद की अगर बात करें तो अहमदाबाद में दोस्तों सीट के अनुसार यहाँ पे फॉर्म अच्छा खासा गिर रहा है। यहाँ पे दो सौ अड़तीस पदों के लिए यहाँ पे कुल मिलाकर के दो लाख बत्तीस हज़ार के आसपास में यहाँ पे फॉर्म अभी तक गिर चुके हैं। वही प्रयागराज की अगर बात करें तो प्रयागराज में मात्र दो सौ छियासी सीट है और यहाँ पे दो लाख तेरह हज़ार प्लस यहाँ पे फॉर्म आज सुबह तक आठ बजे तक दोस्तों यहाँ पे रिपोर्ट आया है कि दो लाख तेरह हज़ार प्लस यहाँ पे फॉर्म पार कर चुके हैं। दोस्तों यहाँ पे भोपाल की अगर बात करें तो भोपाल में दो लाख वही दोस्तों भोपाल की अगर बात करें तो भोपाल में यहाँ पे दो सौ चौरासी सीट है और दोस्तों यहाँ पे कुल मिलाकर के दो लाख छब्बीस हज़ार के आसपास में अभ्यर्थी यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं। ये जो डेटा है आप लोग का जो बारह फरवरी को देर रात तक का है। और दोस्तों अजमेर की अगर बात करें तो अजमेर में यहाँ पे दो अजमेर में दो सौ अट्ठाईस सीट है और यहाँ पे कुल मिलाकर के देखें के आसपास में यहाँ पे फॉर्म अप्लाई हो चुके हैं। रांची की अगर बात करें तो रांची में एक सौ तिरसठ सीट है और यहाँ पे एक लाख पंद्रह हज़ार के आसपास में फॉर्म अप्लाई हो चुके हैं। वही कोलकाता की अगर बात करें तो तीन सौ पैंतालीस सीट है और दोस्तों यहाँ पे भी अच्छा खासा फॉर्म गिरा है, दो लाख चौवालीस हज़ार प्लस यहाँ पे फॉर्म अप्लाई हो चुके हैं। चेन्नई की अगर बात करें तो चेन्नई में एक सौ अड़तालीस सीट है और दोस्तों यहाँ पे लगभग एक लाख पंद्रह हज़ार के आसपास में यहाँ पे फॉर्म अभी तक गिर चुके हैं। भुवनेश्वर की अगर बात करें तो भुवनेश्वर में दो सौ अस्सी सीट है। दोस्तों दो सौ अस्सी सीटों के लिए यहाँ पे एक लाख पचासी हज़ार के आसपास में यहाँ पे फॉर्म गिर चुके हैं। तो दोस्तों भुवनेश्वर जोन आपके लिए अभी ठीक ठाक चल रहा है। बेंगलोर की बात करें तो बेंगलोर दोस्तों आपको एक मीडियम रेंज का जोन है, देख सकते हैं यहाँ पे चार सौ तिहत्तर सीट है, दो लाख छप्पन हज़ार के आसपास में यहाँ पे आवेदन आ चुके हैं। जम्मू कश्मीर की बात करें तो मात्र उनचालीस सीट हैं और यहाँ पे दोस्तों लगभग उनचालीस चालीस हज़ार के आसपास में यहाँ भी फॉर्म गिर गए हैं। दोस्तों सीटें के अनुसार यहाँ पे फॉर्म अच्छे खासे गिर रहे हैं। मालदा की अगर बात करें तो दोस्तों मालदा में भी अच्छे खासे फॉर्म गिर रहे हैं। कुल मिलाकर के दो सौ सत्रह सीट है और यहाँ पे दोस्तों एक लाख पचहत्तर हज़ार, दोस्तों यहाँ पर कम लिखा है एक लाख पचहत्तर हज़ार यहाँ पे फॉर्म गिर चुके हैं। दोस्तों यहाँ भी अच्छा खासा यहाँ पे फॉर्म देखने को मिल रहा है। आगे बात करें यहाँ पे सिलीगुड़ी की, तो सिलीगुड़ी में दोस्तों यहाँ पे मात्र सिक्सटी सेवन पोस्ट है और यहाँ पे जो टोटल फॉर्म है लगभग बत्तीस हज़ार के आसपास में यहाँ पे गिर चुके हैं। पटना में यहाँ पे मात्र अड़तीस सीट है और दोस्तों यहाँ पे मात्र तेईस हज़ार ही अभी तक फॉर्म गिरे हैं। मुजफ्फरपुर में दोस्तों उसी के आसपास में यहाँ पे लगभग पच्चीस हज़ार के आसपास में यहाँ पे मुजफ्फरपुर में भी फॉर्म देखने को मिल रहा है। त्रिवेंद्रम का डाटा नहीं मिला है। चंडीगढ़ में दोस्तों पता चला है कि छियासठ पदों के लिए यहाँ पे सड़सठ हज़ार के आसपास में फॉर्म अभी तक गिर चुके हैं। गुवाहाटी का दोस्तों नहीं मिल पाया है। गोरखपुर के भी अभी डाटा अवेलेबल नहीं हो पाया है। तो दोस्तों जितने भी डाटा मेरे पास लगभग मिले आप लोग को शेयर किया हूँ। दोस्तों ये डाटा है आप लोगों को पहले ही बता दिए, आपको इस पर हंड्रेड परसेंट रियलिटी मान करके फॉर्म को अप्लाई नहीं करना है, अपने स्व विवेक का प्रयोग करते हुए फॉर्म को अप्लाई करना है। तो दोस्तों आप लोगों को बता दें कि तो बिलासपुर, सिकंदराबाद, अहमदाबाद ये तीन चार जोन है दोस्तों, यहाँ पे अभी रेड जोन में चल रहा है। दोस्तों मीडियम रेंज के जोन अगर देखें तो दोस्तों यहाँ पे रांची भी अभी ठीक ठाक चल रहा है, कोलकाता भी अभी ठीक ही कहा जा सकता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे भुवनेश्वर है, बेंगलोर है, ये सारे जोन चल रहे हैं। उसके बाद दोस्तों बहुत से जोन है जहाँ पे सीटों की संख्या कम है, लेकिन दोस्तों वहाँ पे आपको रिक्स है क्योंकि बहुत से अभ्यर्थी अभी फॉर्म अप्लाई नहीं किए हैं। दोस्तों अभी तो टेलर ही हुआ है। दोस्तों आप ये मान के चलें कि अभी फिफ्टी परसेंट भी आपको यहाँ पे फॉर्म नहीं गिरा है और यहाँ पे लास्ट पाँच दिन में, यहाँ दोस्तों लास्ट फाइव डेज जो बचेगा ना दोस्तों उसमें आप लोग को समझिए कि फिफ्टी परसेंट ऑफ फॉर्म गिरेगा। तो लगभग अभी तक पच्चीस लाख प्लस, जी हाँ दोस्तों पच्चीस लाख आपको प्लस यहाँ पे फॉर्म गिर चुके हैं। लेकिन दोस्तों ये मान के चलिए कि आप भी फिफ्टी परसेंट ही फॉर्म गिरे हैं। पाँच दिनों में इतना ज़बरदस्त यहाँ पे फॉर्म गिरेगा कि कुछ नहीं कर सकते हैं। दोस्तों मैक्सिमम जोन जो दोस्तों मैक्सिमम कैंडिडेट जो हैं अभी रुके हुए हैं, सब लोग वेट कर रहे हैं कि देखते हैं कि कौन से जोन में कितना फॉर्म गिर रहा है और उसकी डाटा का इंतजार कर रहे हैं। और दोस्तों मैक्सिमम जो आप लोग का फॉर्म जो है ना पंद्रह फरवरी, जी हाँ दोस्तों पंद्रह फरवरी स्टार्ट होगा और धुआंधार यहाँ पे आपका फॉर्म गिरना स्टार्ट होगा और किसी जोन को रेड बना सकते हैं और कोई भी जोन यहाँ पे ग्रीन जोन में रह सकता है। तो दोस्तों अभी कुछ नहीं कहा जा सकता है, अभी बिलासपुर है दोस्तों, बहुत से अभ्यर्थी सोच रहे हैं कि चलो बहुत लोग बिलासपुर ही जा रहे हैं, लेकिन दोस्तों अभी तक जो हिसाब से अभी फॉर्म गिरा है अगर ज़्यादा वृद्धि नहीं है तो दोस्तों आपको एक नॉर्मल जोन की तरह रह सकता है। और दोस्तों इसके बाद में अगर कोई जोन में ज़्यादा टारगेट कर लिया अभ्यर्थी, सोच लिया कि नहीं चलो उसी जोन में जाना है, तो दोस्तों आपको कट ऑफ मार्क्स को बढ़ा सकता है। दोस्तों आप ये तो कन्फर्म हो लीजिए कि आप कोई जोन में चले जाइए, आपको कट ऑफ तो हाई ही देखने को मिलेगा। जैसे अगर आप सोचते हैं कि BIHAR में अड़तीस सीट है तो यहाँ पे कम सीटें हैं, तो दोस्तों कम सीट हो चाहे ज़्यादा सीट हो, कट ऑफ मार्क्स उतना ही जाएगा, बहुत ही नॉर्मल देखने को मिलेगा। पिछले बार तो दोस्तों यहाँ पे लगभग तिरसठ हज़ार के आसपास में यहाँ पे पोस्ट थे, जिसमें यहाँ एलपी और टेक्नीशियन दोनों थे। पर दोस्तों यहाँ पे सभी जोनों में अच्छे खासे वैकेंसी देखने को मिल रहे थे। कई एक जोन में यहाँ पे जो कट ऑफ मार्क्स है काफ़ी वेरिएशन देखने को मिला था, पर दोस्तों यहाँ पे ज़्यादा वेरिएशन देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि सीटों की संख्या कम है, अभ्यर्थी की संख्या बहुत ही ज़्यादा है। तो दोस्तों आप लोग आप तो दोस्तों अपने स्वविवेक का प्रयोग करते हुए फॉर्म को भरें। आपको यहाँ पे दोस्तों आपको यहाँ पे लक भी काम करता है कि आपको कौन से जोन का चुनाव करते हैं। दोस्तों अगर अच्छे जोन का चुनाव हो गया तो अगर दो चार नंबर को अगर बेनिफिट हुआ तो दोस्तों इतने बड़े एग्जाम में आप लोग का यहाँ पे दो चार नंबर बहुत ही मायने रखता है। तो दोस्तों यही update था। आपको update कैसा लगा, अच्छा लगे तो लाइक SUBSCRIBE शेयर करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।